तो ये देखोगे प्यारे बच्चे, अगर इस वाले सवाल को देखोगे तो ये बेसिकली जो है एक अच्छा सा सवाल है और ये आया था नीट में रिसेंट। ये plane electromagnetic wave propagated in the positive x direction, which of the following combination give the correct possible direction of electric and magnetic field and direction of propagation. अब देखो अगर कोई electromagnetic wave है, जैसे यहाँ पर ये अपनी electromagnetic wave है, तो इस electromagnetic wave में एक ख़ास बात ये होती है कि हाँ, most important property of this electromagnetic wave कि इसमें जो तीनों वेक्टर होते हैं, ई वेक्टर, बी वेक्टर और डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन, जिधर एनर्जी, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है और मैग्नेटिक फील्ड इधर है, इसके परपेंडिकुलर है और वेव इधर जा रही है, ठीक है, तो ये भी ये भी इन दोनों के परपेंडिकुलर है। तो जो ई वेक्टर होती है वो परपेंडिकुलर होती है बी वेक्टर के और परपेंडिकुलर होती है direction of propagation of energy, ठीक ना, समझ में आ रहा। तो ये तीनों वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर तो हैं, इनको हम लिखते हैं एस से, पॉइंटिंग वेक्टर, आई होप कि पढ़े होंगे। S direction of propagation one upon mu naught E cross B. E cross B को आप चेंज नहीं कर सकते, फिक्स किया गया है। तो जो direction of propagation S S दी है, this is the direction of propagation, ठीक ना, E electric field, B magnetic field. तो ये इसी पे सवाल है और ये कहते हैं कि अगर विच वेव किधर जा रही है, देखो wave propagating positive x axis, अगर वेव पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जा रही है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जा रही है, तो इसका मतलब ये हुआ जो एस वेक्टर है अपना वो तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस हो गया। तो इसमें से आ, जो है इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड ये दिया हुआ है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये अपना मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, और ये फिर इलेक्ट्रिक फील्ड दिया हुआ है और ये फिर मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है गिवन, और ये फिर अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये फिर मैग्नेटिक फील्ड, ऐसे दे रखा है। इसका मतलब ये हुआ जो एस वेक्टर है उसका डायरेक्शन क्लियर हो गया पॉजिटिव एक्स एक्सिस, क्योंकि वेव इधर ही जा रही है या आई कैप, तो ये तो बात क्लियर हो गया। तो अगर मैं एस निकाल लूँ, ई क्रॉस बी निकाल लूँ और आई कैप आ जाए तो ये सवाल आ, सही हो जाएगा। तो सबसे पहले फर्स्ट को करते हैं, ये आपको करना पड़ेगा कि एस की जो डायरेक्शन है S equal to proportional to यहाँ से ई क्रॉस बी, तो सबका मैं ई क्रॉस बी निकालूंगा। तो E cross B, E cross B जो है अगर मैं निकालता हूँ तो ई की वैल्यू माइनस यहाँ से जे कैप प्लस यहाँ से के कैप और क्रॉस लगा दूँ यहाँ से minus J cap plus K cap. अब जब मल्टीप्लाई करोगे यहाँ तो माइनस, देखो माइनस जे का माइनस जे में करोगे और इसका इसमें करोगे, के का के आ, फिर जे का, फिर इसका इसमें करोगे और फिर इसका इसमें करोगे, और ये यूज कर लो तुम आई जे और के यूज कर लो, आई जे के आप आई होप कि पता, आप मैट्रिक्स भी बना सकते हो, मैट्रिक्स वाला भी सिस्टम सॉल्व कर सकते हो, पर वो तीन रहते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है। तो जब हम ऐसे चलते हैं आई जे के, तो जो प्रोडक्ट होता है वो पॉजिटिव लेते हैं, आई जे के चलते हैं तो पॉजिटिव लेते हैं, ठीक ना। और जब मैं उल्टा चलता हूँ, ऐसे उल्टा चलूँगा, समझे, ऐसे उल्टा चलूँगा, सॉरी यहाँ से ऐसे आई से के, के से जे, जे से आई, तो मैं निगेटिव लूँगा, ठीक है। तो अब सबसे पहले मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ से, देखो आई और ये भी हम जो क्रॉस है J cross J equal to K cross K equal to I cross I, क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट है तो इनका प्रोडक्ट जीरो होता है। तो जब जे से जे में मल्टीप्लाई करो माइनस जे तो वो मिला जीरो। अब माइनस जे और के में मल्टीप्लाई करोगे तो जे क्रॉस के, देखो जे क्रॉस के, तो जे क्रॉस के तब जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा माइनस आई कैप, ठीक है ना। और ये प्लस के से इसमें मल्टीप्लाई करोगे के और जे, तो के क्रॉस, देखो के क्रॉस जे, के इधर है जे है, उल्टा जा रहे हो, के क्रॉस जे उल्टा जा रहे निगेटिव, और एक निगेटिव यहाँ से तो प्लस आई, ठीक ना, और ये जीरो, तो प्लस आई जीरो मतलब ये जीरो। इसका मतलब ये हुआ कि जो फर्स्ट ऑप्शन है वो सही नहीं है, direction of propagation I cap नहीं दे रहा है, ठीक है। दूसरा मैच करते हैं J plus J plus K J plus K, तो अगर दूसरा मैच करोगे यहाँ से, दूसरा जो ऑप्शन है वो जे प्लस के और मल्टीप्लाई कर दो जे प्लस के से, तो अगर तुम इसमें से मल्टीप्लाई करते हो तो जे क्रॉस के जीरो और दोबारा यहाँ से जे क्रॉस के, तो जे क्रॉस के यहाँ से आई कैप आ जाएगा, ठीक है ना, जे क्रॉस के आई के, तो के से और J, K cross I, K cross J, again K, देखो के क्रॉस के क्रॉस यहाँ से जे माइनस आई आ जाएगा, उल्टा जा रहा है, और ये जीरो, तो ये कट के जीरो हो गया, तो ये भी अपना सही नहीं है। थर्ड ऑप्शन चेक करते हैं, ठीक है। थर्ड ऑप्शन क्या है, माइनस जे प्लस के, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ से माइनस जे और यहाँ से प्लस के में मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ से माइनस जे प्लस के मल्टीप्लाई, माइनस जे माइन यहाँ से मल्टीप्लाई कर दो, माइनस जे माइनस के का मल्टीप्लाई कर दो यहाँ से। तो अगर तुम यहाँ से मल्टीप्लाई करोगे तो जे क्रॉस जे करोगे ये तो जीरो मिल गया, और यहाँ से जे क्रॉस के करोगे तो देखो जे क्रॉस के तो माइनस माइनस प्लस, और यहाँ से एक प्लस आई से, ठीक है ना। और के क्रॉस जे करोगे तो के क्रॉस जे उल्टा जा रहे हो तो माइनस आएगा, एक माइनस यहाँ से, तो ये माइनस ये और ये जीरो, मतलब यह आ जाएगा टू आई कैप, समझे। तो यहाँ से देख रहे हो कि जो एस की डायरेक्शन आ गई, एस की डायरेक्शन आ गई वो टू आई कैप आ गई, मतलब पॉजिटिव एक्स एक्सिस में वेव जा रही है, मतलब ये हुआ, बाकी करने की जरूरत नहीं है, सिंगल करेक्ट ऑप्शन था। तो अपना जो है जो सही सोल्यूशन हो जाता है बच्चों, वो थर्ड ऑप्शन यहाँ से सही हो जाता है।